आपको लगता है कि आप धर्ती पर सेफ हो तो आप गलत हो क्योंकि 15 फरवरी 2013 को रशिया के साइबीरिया में एक एस्ट्रोइड धर्ती पर किदा जिसका वीडियो भी आप लोगों के सामने है और ये तना डेंजरस था आप इसका अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि ये हिरोशिमा न्यूक्लियर एक्स्प्लोजन से दस गुना ज्यादा तेज था और इसने अपने एरिया में घरों के ग्लास टूप गया और पास में रहने वाले लोग को बहुत जोर से आवा जाए तो अभी हालिया 6th February कोई एक खबर आईए कि एक asteroid जो की बहुत बड़ा है 1.3 km का है ये धरती की तरफ 26,800 miles per hour की स्पीड में आ रहा है और ये एक dangerous asteroid है क्योंकि 1.3 km बड़ा है जो धरती से टकरा है तो खतम ही समझो सब इसका नाम है 138971 लेकिन डर नहीं कोई बात नहीं क्य 1.3 km दूर से निकल जाएगा जो ये करीबन चांद से 13 गुना जादा दूर से निकलेगा और ये अश्रोड अभी दूर है और ये आ रहा है और ये सबसे पास आएगा धरती के चार मार्च को तो हम जानेंगे asteroid किस चीज के बने हैं ये हैं क्या और ये कहां से आए हैं और सा इसा बहुत सरल तरीके से मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो को पूरा जरूर देखें वीडियो में बहुत मजा आने वाला है साथ ही बहुत कुछ नया जाने को भी आपको मिलने वाला है तो सबसे पहले जानते कि asteroid क्या है दूसर ये जो asteroid है इसे शूद्र ग्रह भी कहा ज जाता है और ये चोटी सी चतान या फिर पत्थर जैसा होता है जैसा कि image में दिख रहा है और ये हमारे solar system यानि कि सर्मेदम करें बहुत सारे एस्ट्रोईट हैं और सबसे ज्रॉइट्स पाय जाते हैं ए स्ट्रोईट बेट में और आस्ट्रोई बेलट है उस्का अifter्यूकिकर आज के समये थो और इनका आकला बढ़ता ही जा रहा है जैसे जैसे नए आस्रोइट को धूना जा रहा है लोगों को ये भी और आज तक का जो सबसे बड़ा एस्रोइट देखा गया उसका डाइमीटर है 939 किलो मीटर का और इसका नाम है सेरस अभी तक की मोस्टली तीन तरीके के देखे गया है अपनी बनावट के हिसाब जो कि यह सी टाइप एस टाइप और एम टाइप जो सी टाइप के साथ ही साथ निकल आईडरन से और M-type के एस्टाइड होते हैं मेटर के जिसमें आईडरन और निकल मोस्टली होते हैं और यह ज़्यादा तर सूरच के करीब देखे जाते हैं क्योंकि जादा गर्मी की वज़े से इनका सिर्फ निकल ही बचता है और बाकी चीज़े जलके र बने थे अभी इन एस्टरोइट्स को देखते हैं नासा साथे साथ कई और स्पेस एजनसी और कई सारे कॉमन लोग और इसको देखने के लिए कई स्पेशल कम्मुनिटी भी है तो बड़ा सवाल यह है कि इनको ऐसे देखा ही क्यों जाता है हमें क्या मिलता इसको देखकर तो यह नासा जैसी बड़ी स्पेस एजन सीस हमेशा एस्टरोइट को और धरती के पास के ऐस्टरोइट्स को सबसे ज़ादा देखती रहती है और 24 घंटे देखती रहती है यह धरती से 28 माइल तक कॉमेट्स और कई और चीजों की मोनिटरिंग करती रहती है क्योंकि नासा की व ये दुनिया भर के तमाम एजेंसिया हैं जो कि NASA से connected है और मिलकर ये काम करती हैं और ये काम किया जाता है कहीं न कहीं धर्ती की रक्षा करने के लिए साथी साथ हमारे space के ज्यान को भी बढ़ाने के लिए और साथ ये 2022 में NASA जैसी space agencies काम कर लिए कि धर्ती की तरफ कोई आते होई asteroid से हम धर्ती को बचा सके ऐसी technologies पर काम किया जा रहा है क्योंकि ये धर्ती का the end हो सकता है अगर कोई बड़ा asteroid धर्ती की तरफ आता है अब जानते हैं कि इन asteroids को कैसे पता लगाया जाता है कैसे asteroids को भूटते हैं तो दोस्तों ये कोई आसान काम नहीं, इसको करने के लिए लगती एक काफी जादा मेहनत, कुछ special tools जैसे कि एक telescope जिसमें camera हो, जितना अचा telescope और जितना अचा camera उतनी जादा detail, तो दोस्तों इस telescope और camera को रात के समय पर रखा जाता है, और एक particular जगा की तस्वीर निकाली जाती पर कुछ समय बाद इसकी और तस्वीर ली जाती है, और ये बहुत precise काम है, आपका telescope और camera इसकी direction बिल्कुल भी change नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम उस particular जगह की ही तस्वीर लेंगे, और हर बार वो same जगह होनी चाहिए, फिर उन सभी तस्वीरों को एक साथ रखके compare किया जा पर तस्वीरे खेचिंगे, तो हमको वो movement दिख जाएगा, तो अगर जो asteroid होगा, वो एक समय पर एक जिगह पर होगा, और दूसरी फोटो में वो दूसरी जगह पर हलका shift कर गया होगा, और इसी चीज़ को ढूनते हैं ये asteroid hunter, यानि कि सेम जगह की तस्वीर ली और उसमें changes चूनते हैं, इन तस्वीरों में difference को देखने के लिए, software का भी इस्तमाल किया जाता है, साथे साथ manual भी आप खोज निकाल सकते हैं, और ये काम कुछ कठीन होता है, जैसे कि ये तस्वीर आपके सामने, इसमें गिनकर बताइए कि कितने घोड़े यानि कितने horses हैं, और comment box में comment जरूर कीजिए, इसका नतर में last में दूँगा कि कितने घोड़े हैं सच में, देखते हैं इसको कौन सही जई पैचान पाएगा, अब जानते क्या है difference asteroid, meteoroid और comet में, जैसा कि हम जानते कि asteroid छोटे पत्थर होते हैं, asteroid की तरह comet भी सूरज का चक्कल लगाते हैं, बट ये asteroid क पत्थर के नहीं बने होते हैं, ये बने होते हैं, ice और dust के, और इसलिए जब एक comet सूरज के पास जाता है, तो उसकी ice यानि कि उसकी बरफ और dust के चलते हैं, उसमें एक vaporization देखने को मिलता है, जिसके वज़े से ही जब इसको टेलिसकोप के थुरू देखा जाता है, तो उस एक छोटा सा टुकडा है, उसका side बहुत छोटा होता है, pebble जैसा, यानि कि एक छोटे से पत्थर जैसा, और ये बने हुए होते हैं, दो चीजों के टकराने की वज़े से, और जब ये metroid अर्थ के पास आते हैं, और धर्ती के atmosphere में enter करते हैं, तो इसको एक meteor कहा जाता है, औ जैनि कि तूटता हुआ तारहंद जिसको कहते हैं, वो एक meteor होता है, तो बस यही difference होता है, एक asteroid, comet और एक metroid में, चैनल को subscribe करके, बेल का इकन ज़रू दबाले, धन्यवाद,